Hello students, welcome to my YouTube channel learning maths. बच्चों आज हम करने वाले हैं Meetar ko feet, इंच तथा गज में कैसे बदलते हैं। ठीक है बच्चों, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कि Meetar ko feet में बदलेंगे, इंच में बदलेंगे और गज में कैसे बदलते हैं, क्या होता है। तो अपन सबसे पहले लिखेंगे एक मीटर। एक मीटर में कितना फीट होता है, तो तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार फीट होता है। कितना फीट होता है? एक मीटर में कितना फीट होता है? तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार फीट होता है। ठीक है बच्चों, अब एक फीट में कितना इंच होता है, तो एक फीट में आपको पता होगा कि बारह इंच होता है। बारह इंच का कितना होता है? एक फीट। उसके बाद एक इंच, एक इंच आपका होता है बच्चों दो पॉइंट चौवन सेंटीमीटर। ये तीन आपको याद करना है, ये निर्देशांक पद्धति में चलता है। ठीक है बच्चों, अब ये कहता है एक मीटर होता है तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार फीट, एक फीट में होता है बारह इंच और एक इंच होता है दो पॉइंट चौवन सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब हम करेंगे पहला सवाल जो कि आपका है कि Meetar ko ench में बदलना। मीटर को किसमें बदलेंगे? इंच में बदलना। ठीक है बच्चों, अब मीटर को इंच में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे कि आपका एक मीटर है, अब अपने को मीटर को एक मीटर को इंच में बदलना है, तो एक मीटर में फीट कितना होता है? तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार। इसमें कितने का गुणा करेंगे तो एक फीट में कितना इंच होता है? बारह इंच। तो अपन ने इस मीटर को फीट में लिख लिया, अब इसे अपन इंच में बदलेंगे तो कितना गुणा करेंगे? बारह का गुणा। ठीक है बच्चों, तो एक मीटर को अपन इंच में बदलने के लिए तीन दशमलव जीरो तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार में कितने का गुणा करेंगे अपन? बारह का गुणा करेंगे। ठीक है बच्चों, अब बारह का गुणा करेंगे तो बारह चौक अड़तालीस का आठ हासिल कितना होगा? चार। बारह आठ छियानवे और चार सौ हासिल दस। अब दस का एक जीरो लग गया आपका, हासिल एक हो गया। बारह आठ छियानवे और एक संतानवे हासिल नौ। बारह दून चौबीस, चौबीस और नौ कितना होता है आपका? तो छः तीन नौ तैंतीस। ठीक है बच्चों, तैंतीस का तीन हासिल तीन। बारह तिया छत्तीस और छत्तीस और तीन कितना होता है? उनचालीस। कितने अंक बाद हम लगाएंगे? एक दो तीन चार पाँच अंक बाद, एक दो तीन चार पाँच। तो आपका एक मीटर कितना इंच होता है? उनचालीस दशमलव तीन सात जीरो जीरो आठ इंच होता है। कितना? एक मीटर। एक मीटर में कितना इंच होगा आपका? उनचालीस दशमलव तीन सात जीरो जीरो आठ इंच। अब आपको मीटर को इंच में बदलने के लिए क्या करना है? ठीक है बच्चों, अब एक मीटर है तो अपना कितना होगा? उनचालीस दशमलव तीन सात जीरो जीरो आठ इंच। अब दो मीटर है तो दो मीटर में या तो आप इसमें कितना गुणा कर दिए? चौबीस का, बारह दून चौबीस, दो इंच, दो मीटर फीट, दो फीट होता हो जाएगा ना। ठीक है बच्चों, तो अपन क्या करेंगे, इसमें कितने गुणा कर देंगे। अब ये एक मीटर का आ गया, अब इसमें अपने को कितना गुणा करना है? दो मीटर निकालना है, दो गुण, दो का तीन मीटर निकालना है तो तीन मीटर का इंच बदलना है। तो अपन उनचालीस दशमलव तीन सात जीरो जीरो आठ में कितने का गुणा करेंगे? दो मीटर का निकालना है तो दो का तीन मीटर का निकालना है, तीन का चार मीटर, जितने मीटर का निकालना है उतने का गुणा कर देंगे। दो का इसमें करेंगे दो आठ सोलह जीरो दो सौ चौदह, दो तीन छः और एक सात, दशमलव लग गई, दो नाम अट्ठारह का आठ हासिल एक, दो तीन छः और एक सात, तो अठहत्तर दशमलव सात चार जीरो एक छः इंच।
दो मीटर कितना होता है आपका, ठीक है बच्चों, तो अपन ने इसमें दो का गुणा कर दिया अठहत्तर दशमलव सात चार जीरो एक छः। तो इस टाइप से आप मीटर को किसमें बदल सकते हो, इंच में बदल सकते हो, जितना भी मीटर हो, ठीक है बच्चों। अब आपका मान लो कि है कि एक प्रश्न है कि दो दशमलव पाँच है, दशमलव में हो सकता है मीटर, तो दो दशमलव पाँच मीटर है। अब इसको आपको इंच में बदलना है तो अपन इस, इस उनचालीस दशमलव जीरो तीन सात जीरो जीरो आठ में कितने का गुणा करेंगे, दो दशमलव पाँच का, ठीक है बच्चों। दो दशमलव पाँच का मतलब पच्चीस का, तो अपन इसमें पच्चीस का गुणा कर लेंगे और कितने अंक बाद दशमलव लगाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, और एक दशमलव के बाद दशमलव के बाद एक अंक यहाँ पे, तो छः अंक बाद दशमलव लगा देंगे। तो अपन इसका गुणा करेंगे तो कितना आएगा आपका, अंठानवे दशमलव बयालीस बावन इंच। तो इस टाइप से आप पॉइंट में हो तो उसका भी कैसे निकाल सकते हो, गुणा करके निकाल सकते हो। तो इस टाइप से आप मीटर को इंच में बदल सकते हो, ठीक है बच्चों। आपको बस एक चीज़ याद रखना है कि एक मीटर में कितना इंच होता है, तो तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार फीट होता है एक मीटर में, और एक फीट में कितना इंच होता है, बारह इंच होता है। ये तो हो गया आपका किसमें, मीटर को अपन ने इंच में बदल लिया, ठीक है बच्चों। अब अपन बदलेंगे किसमें, मीटर को इंच में बदल लिया, अब मीटर को गज में बदलेंगे। दूसरा पॉइंट है आपका मीटर को इंच में, सॉरी गज में। गज इंग्लिश में क्या बोलते हैं अपन, यार्ड। गज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, यार्ड में बदलना, ठीक है बच्चों। अब अपन मीटर को गज में बदलेंगे, तो इसके लिए आपको पता है कि एक मीटर बराबर कितना होता है, एक मीटर बराबर होता है तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार फीट। इसमें अब आपको गज में बदलना है तो एक गज, एक यार्ड कितना फीट होता है, तीन फीट होता है, ठीक है बच्चों। एक गज कितना होता है, तीन फीट होता है, एक गज में तीन फीट होते हैं, ठीक है बच्चों। अब एक मीटर में इतना फीट होता है तो अपन को मीटर में, एक मीटर को किसमें बदलना है, गज में। तो अपने को क्या करना है, तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार में कितने का भाग देंगे, ती, तीन का, कितने का, तीन का भाग देना है। क्यों, क्योंकि एक गज में तीन फीट होते हैं, ठीक है बच्चों। एक गज में तीन फुट होते हैं, एक फीट में तीन गज होते हैं, तो अपन गुणा करते हैं, तो तीन का भाग देंगे अपन, कितना आएगा, तीन एकम तीन दशमलव, अब दो में नहीं जा रहा भाग जाए उसकी जीरो, अट्ठाईस मिलेंगे तीन सत इक्कीस, ठीक है बच्चों, इक्कीस सॉरी तीन हम सत्ताईस, बचा एक हो गया दस, फिर तीन तिया नौ, बचा एक हो गया अठारह, तीन छंग अट्ठारह, फिर तीन एकम तीन गज। एक मीटर में कितना गज होता है आपका, तो एक दशमलव जीरो नौ तीन छः एक गज होता है। एक मीटर कितना होता है आपका, एक दशमलव जीरो नौ तीन छः एक गज। अब एक मीटर हो गया, अब अपने को कितना का निकालना है, दो मीटर। तो दो मीटर में कितना गज, तो अपन इसमें कितना गुणा कर देंगे, जीरो नौ तीन छः एक गुणित दो का, दो का गुणा करेंगे, दो एकम दो, दो छंग बारह का दो हासिल एक, दो तीन छः और एक सात, दो नम अट्ठारह दशमलव दो एकम दो गज या फिर यार्ड भी लिख सकते हो। तो दो मीटर में कितना जाएगा, दो दशमलव एक आठ सात दो दो गज। अब अपने को पॉइंट वाला निकालना है, दो दशमलव पाँच मीटर में कितना गज यार्ड होता है, तो अपन इसमें एक दशमलव जीरो नौ तीन छः एक में कितने का करेंगे गुणा, दो पॉइंट पाँच का। जितना भी आपको पूछा गया है उसमें उस संख्या का एक दशमलव जीरो नौ तीन छः एक में गुणा करना है। तो अपन इसमें कितना का गुणा कर लेंगे, दो पॉइंट पाँच का। दो पॉइंट पाँच का गुणा करेंगे बच्चों, तो दो पॉइंट पाँच का गुणा करने पे कितना आएगा आपका, दो दशमलव सात तीन चार जीरो दो पाँच गज। तो एक दो पॉइंट पाँच मीटर में कितना गज होता है, दो दशमलव सात तीन चार जीरो दो पाँच गज होता है। तो इस टाइप से आप मीटर को इंच में और मीटर को गज में, यार्ड में और मीटर को फीट में, तो आपको पता ही होगा कि मीटर को फीट में कितना लिखते हैं, तीन दशमलव दो आठ जीरो आठ चार। तो इस टाइप से आप सभी को बदल सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो।